नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। सिर से लेकर पैर तक की शरीर की सौ बीमारियों की दवा है ये नुस्खा। आप हमारे द्वारा बताई गई विधि से इस नुस्खे का सेवन कर लो, आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। दोस्तों, क्या आपके शरीर की हड्डियां कमजोर हैं और आपको इस हड्डियों की कमजोरी के कारण शरीर में दर्द रहता है, या आपके जोड़ों या घुटनों से कटकट की आवाज आती है, या घुटनों या जोड़ों में घरीस की समस्या है, घरीस खत्म हो गया है, लुब्रिकेशन की समस्या है, या मेरी माताओं और बहनों के कमर में दर्द रहता है, वो थोड़ा सा काम करते ही थक जाती हैं और उनके कमर में दर्द हमेशा बना रहता है, तो दोस्तों आपके लिए ये नुस्खा एक रामबाण दवा है। दोस्तों, यदि आपको डाइबिटीज है और आप अपने शुगर के लेवल को कंट्रोल में रखना चाहते हैं, इसके साथ में इस बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन हैं उन सबसे भी बचे रहना चाहते हैं, दोस्तों तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए। क्या आपकी आंखों की रोशनी कमजोर है और आपकी आंखों पर मोटा-मोटा सा चश्मा लगा हुआ है? दोस्तों, यदि आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए। यदि आपके शरीर में खून की कमी है, खून में गंदगी है, या आपके शरीर का खून गाढ़ा है, दोस्तों तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये खून की कमी को दूर करेगा, खून को पतला करेगा, खून की गंदगी को साफ करेगा। एक तो इससे आपका जो चेहरा है वो खिल जाएगा, आपके चेहरे पर नई चमक आ जाएगी, बुढ़ापा आने की प्रक्रिया रुक जाएगी। और दूसरा दोस्तों, इस नुस्खे को लेने से आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल भी बिल्कुल सही बना रहेगा, आपके शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा, अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा और बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा आपकी संतुलित बनी रहेगी, जिससे आपको दिल की बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। हार्ट अटैक, हार्ट ब्लॉकेज जैसी बीमारियों से आप बचे रहेंगे। आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में भी ये बहुत अधिक कारगर है। हाई ब्लड प्रेशर की एक कारगर दवा है। दोस्तों, इस नुस्खे की तासीर ठंडी है। यदि आपके पेट में गर्मी है तो ये पेट की गर्मी को दूर करता है, और यदि इस पेट की गर्मी के कारण आपको तलवों में जलन की समस्या है तो दोस्तों उसका भी ये एक कारगर इलाज है। आपके पाचन को मजबूत करेगा, पेट के रोगों से आपको बचा कर रखेगा, कब्ज, गैस और एसिडिटी को दूर करेगा। दोस्तों, इतना चमत्कारी और इतना कारगर नुस्खा है ये। थायराइड की समस्या का भी इलाज है। यदि आपको थायराइड है तो उसको सही करने का काम करेगा, आपको इस थायराइड रोग से बचाने का काम करेगा। दोस्तों, इतना चमत्कारी और इतना कारगर है, आपकी हड्डियों की कमजोरी को दूर करता है, आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाता है, मोटापे को कंट्रोल करता है, पेट की चर्बी को पिघलाने का काम करता है, आपके शरीर को बिल्कुल स्लिम और फिट बनाने का काम करता है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि इस नुस्खे के अंदर जो सामग्री प्रयोग हुई है वो एक एक सामग्री आपके पूरे शरीर के लिए ही बहुत अधिक चमत्कारी है। तभी तो मैं कह रहा हूं दोस्तों कि सौ रोगों की दवा है ये नुस्खा। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए जो सबसे पहली मुख्य सामग्री है दोस्तों वह है सौंफ। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए आपने लेना है सौंफ का एक चम्मच, जैसे कि ये हमने लिया। दोस्तों सौंफ आंखों की रोशनी को बढ़ाती है, शरीर को ठंडक करती है, पाचन को मजबूत करती है, डाइबिटीज जैसी बीमारियों को कंट्रोल करने में आपकी मदद करती है। इसके अलावा भी शरीर की बहुत सारी बीमारियों के लिए एक कारगर दवा है। यदि आप आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए किसी भी नुस्खे को बनाना चाहते हैं तो उसके लिए सौंफ का होना जरूरी है। पर एक बात का आपको ध्यान रखना है कि सौंफ को आपको कभी भी गर्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि यदि आप सौंफ को गर्म करेंगे तो इससे इसके गुण नष्ट हो जाते हैं, तब आपको उतना फायदा नहीं मिलता। और आपको इस नुस्खे को बनाने के लिए बारीक वाली सौंफ चाहिए। मोटे वाली सौंफ का हम अचार के लिए प्रयोग करते हैं। आपको इसके लिए बारीक सौंफ चाहिए, जैसे कि ये मैंने ली है। आपने इसका एक चम्मच लेना है। अब जो दूसरी इसके लिए सामग्री आपको चाहिए वह चाहिए दोस्तों धनिया। और दोस्तों धनिया को आपने रोस्ट कर लेना है हल्का हल्का सा, जैसे कि ये हम कर रहे हैं। आपने भी दोस्तों ऐसे ही करना है। धनिया का प्रयोग आपको रोस्ट करके अधिक करना चाहिए, क्योंकि इससे उसके गुण बढ़ जाते हैं और आपको खाने में भी वो टेस्टी लगता है। दोस्तों धनिया भी थायराइड की बीमारी का एक कारगर इलाज है। खून की कमी को दूर करता है, पेट के रोगों से बचाता है, पाचन को मजबूत करता है, मोटापे का एक कारगर इलाज है, डाइबिटीज को कंट्रोल करने में आपकी मदद करता है, कार्डियोवास्कुलर डिजीज में भी आपके शरीर के लिए बहुत फायदेमंद है धनिए का सेवन। दोस्तों धनिए का भी आपने लेना है एक चम्मच। रोस्ट करने के बाद जो रोस्ट आपने किया उसका आपने एक चम्मच इसमें मिला देना है और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब जो अगली आपको सामग्री इसके लिए चाहिए वह चाहिए दोस्तों धागे वाली मिश्री। दोस्तों धागे वाली मिश्री का आपने लेना है एक चम्मच। दोस्तों धागे वाली मिश्री भी हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होती है, क्योंकि ये हमारे शरीर को ठंडक देती है और बहुत सारी बीमारियों में कारगर है। दोस्तों ये धागे वाली मिश्री का प्रयोग करके एक तो आप अपने टेस्ट को सही करते हैं उल्ट, और दूसरा क्या होता है इससे फायदा कि आप जो भी नुस्खा बना रहे हैं उस नुस्खे की ये अहमियत को, उसके गुणों को बढ़ा देती है धागे वाली मिश्री। और आपने धागे वाली मिश्री का भी एक चम्मच ही इसके लिए प्रयोग करना है। दोस्तों अब जानते हैं इसके सेवन की विधि। ये दोस्तों हो गया एक नुस्खा, अभी दूसरा नुस्खा भी आपको बताना है। दोस्तों इस नुस्खे का सेवन आपने करना है दोपहर के खाने के आधे से पौने घंटे के बाद। आपने सौंफ, और धनिए को चबा चबा कर खाना है और ऊपर से मिश्री को भी खा लेना है। इसका सेवन आपने दोपहर के खाने के आधे से पौने घंटे के बाद करना है। अब जानते हैं दूसरे नुस्खे के बारे में। इसके लिए दोस्तों आपको चाहिए मुनक्का। दोस्तों ये होती है मुनक्का। दोस्तों आपने मुनक्का लेनी है पाँच से सात। आपने मुनक्कों को अच्छी तरह से धोकर साफ करके इनको रात भर के लिए कटोरी पानी में भिगोकर रखा रहने देना है। और दोस्तों सुबह ये आपकी मुनक्का फूल जाएंगी और तब आपने इनके अंदर जो बीज होते हैं उनको निकाल देना है, क्योंकि बीज आपसे खाए नहीं जाएंगे। और तब आपने इस मुनक्कों का सेवन या तो सुबह के समय करना है, सुबह खाली पेट, या आपने रात को सोते समय करना है एक गिलास दूध के साथ। और दोस्तों ये मुनक्कों के सेवन से आपके शरीर में खून की कमी का इलाज होगा, शरीर की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी, आपका शरीर हट्टा कट्टा और ताकतवर और फौलादी बन जाएगा, आपके शरीर की कैल्शियम की कमी का इलाज हो जाएगा। इतना चमत्कारी नुस्खा बन जाएगा, आपके शरीर को बहुत तरह की रोगों से बचाने का काम करेगा। अनिद्रा की बीमारी में भी ये बहुत अधिक कारगर है, इस अनिद्रा की बीमारी को ठीक करेगा और आपको अच्छी नींद लाएगा। तो दोस्तों ये दो नुस्खे हो गए। पहले नुस्खे का आपने सेवन करना है दोपहर के लंच के आधे से पौने घंटे के बाद। उस नुस्खे का सेवन आप डेली कर सकते हैं। पर जो ये मुनक्कों वाला नुस्खा है, यदि आप गर्मियों में इसका सेवन करें तो एक दिन आज ले, कल का दिन छोड़ दें, फिर परसों लें, यानी कि एक दिन छोड़कर इसका सेवन करना है। पर धनिया वाले नुस्खे का सेवन डेली करना है। और यदि आप सर्दियों में इस नुस्खे का सेवन करें तब आपने दोनों नुस्खों का डेली लगातार सेवन करना है और 11 दिन तक इनका सेवन करना है। दोस्तों 11 दिन में आपको चमत्कारी नतीजे दिखाई देंगे। आपका शरीर बहुत तरह की बीमारियों से बचा रहेगा, बहुत तरह की बीमारियां आपके शरीर से दूर हो जाएंगी दोस्तों, और आप इन डॉक्टरों के पास जाने से बचे रहेंगे। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।